नरेंद्र मोदी का सपना पूरा नहीं होगा, ARUN KUMAR ने दावा किया है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बसपा के हाथी पर चढ़कर ARUN KUMAR ने हुंकार भरी है और कही है कि इस बार पीएम नरेंद्र मोदी का सपना दोबारा नहीं पूरा होगा, वो पीएम नहीं बन पाएंगे। ARUN KUMAR जो बसपा में शामिल हो गए हैं, उम्मीद थी कि उन्हें चिराग पासवान टिकट देंगे। दरअसल चिराग पासवान की पार्टी में वो शामिल थे, लेकिन आखिरी वक्त पर जब टिकट नहीं मिला उन्हें, दरअसल जहानाबाद सीट ही चिराग के खाते में नहीं आई, तो वैसे में ARUN KUMAR ने चिराग का साथ छोड़ दिया और बसपा का दामन थाम लिया, यानी बहन मायावती की पार्टी में चले गए और अब एक बार फिर से जहानाबाद संसदीय क्षेत्र से कूदने के लिए तैयार हैं। पूर्व में वो सांसद रह चुके हैं और यहां से जो है उन्होंने शंखनाद कर दिया है और कह दिया है कि जिस तरह से पीएम मोदी को सीधे-सीधे चुनौती दी है और कह दिया है कि पीएम मोदी का सपना अब पूरा होने वाला नहीं है। और अब यहां पर मामला भी दिलचस्प हो गया है, त्रिकोणीय लड़ाई देखने को मिलेगी, एनडीए बनाम इंडिया, और उसमें बसपा बीच में जो है त्रिकोणीय मुकाबले को बना रही है। तो ऐसी स्थिति में जहानाबाद संसदीय क्षेत्र के गया जिले के अतरी विधानसभा के खिजरसराय में ARUN KUMAR कार्यकर्ताओं के बीच पहुंचे। उन्होंने वहां मीटिंग की और इस दौरान ARUN KUMAR ने नीतीश-लालू और चिराग पासवान पर खूब हमला बोला। क्या कुछ कह रहे हैं ARUN KUMAR, ये भी सुन लीजिए आप।
आशीर्वाद मुझे मिला है, तो एक ताकत उनकी है, फिर मेरी, मेरी अपनी ताकत है। और जो अभी 40 वर्ष तक मैंने संसदीय जीवन में काम किया है, उसमें मैं बराबर ये कहता हूँ कि मेरे कर्मों से हमारे वोटरों को कभी शर्म से सर नहीं झुकाना पड़ेगा। बहुत ऐसे, अ, कालखंड आए हैं जहाँ पर मेरी परीक्षा हुई है और उस परीक्षा में मैं उत्तीर्ण रहा हूँ। इसलिए चुनाव हारना और जीतना मेरे लिए विषय नहीं है। मैं निर्दलीय चुनाव लड़ कर के आया था जब नीतीश कुमार और लालू यादव एक साथ मेरे खिलाफ, ये मैं जहानाबाद को एक रोल मॉडल बनाना चाहता था।
बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, इससे पहले आप थे लोक जनशक्ति रामविलास की, क्या वजह होगी सर कि आपको?
आप वजह तो पूरे बिहार की जनता को मालूम है कि जो लोग चिराग पासवान को गाली देते थे और मैं उन्हें बचाने के लिए पूरी ताकत लगा रखा था। हर मोर्चे पर दिल्ली से लेके पटना तक मैं लड़ाई र-, लड़ रहा था। मैंने प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखा कि ये संकट में हैं, कभी रामविलास पासवान जी आपके साथ थे, उनके बेटे हैं, इनको बचाइए। मैं पहला व्यक्ति हूं जो प्रधानमंत्री जी को, अ, पत्र लिखा और प्रेस को भी दिया और व्यक्तिगत तौर पर भी मैंने उनसे आग्रह किया। तो क्राइसिस के पीरियड में तो ये कह रहे थे कि आप हमारे पिता हैं, संकट के दौर में आप खड़े हुए, लेकिन जब नीतीश कुमार का प्रेम उनका, उनकी ओर बढ़ा, बाद में नीतीश कुमार उनके लिए खतरा बनेंगे मैं जानता हूँ, लेकिन नीतीश कुमार का प्रेम बढ़ा तो नीतीश कुमार का एक ही शर्त था, ARUN KUMAR का सर काट के दे दो, मैं तुम्हारे साथ। तो ARUN KUMAR का सर गया, लेकिन हमा-, हमें शिव का वरदान प्राप्त है, सर फिर जुट गया, फिर हम लड़ाई के मैदान में हैं।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोल रहे हैं कि बिहार में पूरा समर्थन मिल रहा है, चालीस के चालीस सीटों बिहार में रहेंगे।
चालीस से चालीस, चार सौ।
देखिए, मोदी जी को 40 से 40 सीट मिलता, लेकिन ऐसे अराजक तत्वों को अपने साथ जोड़ लिए हैं कि मुझे नहीं लगता कि वो लक्ष्य प्राप्त हो।
वो अजय कौन है? कुछ
वो लक्ष्य, वो अराजक तत्व वो हैं जिनको मंच पर बैठाने से घबराते हैं, 40 सीट को 400 सीट बता देते हैं। देखिए, हमारा मुकाबला किसी से नहीं है। ये जो जेडीयू के कैंडिडेट हैं तो बहुत पीछे हैं, और सुरेंद्र यादव का भी दुर्भाग्य है कि जब हम आ जाते हैं तो वो जीतते नहीं हैं।
तो सुना आपने कि ARUN KUMAR क्या कुछ कह रहे हैं। उन्होंने कहा है कि बहन मायावती का आशीर्वाद मुझे मिल गया है, एक ताकत उनकी है, फिर मेरी अपनी ताकत है। मैं 40 साल से संसदीय जीवन में मैंने काम किया है, इस दौरान हमने वोटरों को कभी शर्म से उनका सर झुकने नहीं दिया है। उन्होंने कहा कि नीतीश और लालू एक साथ थे, तब हमने निर्दलीय चुनाव लड़ा और जीता। उन्होंने कहा कि हम जहानाबाद को एक रोड रोल मॉडल की तरह देखना चाहते हैं। तो ARUN KUMAR ने बहुत कुछ कहा। चिराग पासवान पर भी उन्होंने जो बात कही, चिराग पासवान पर कहा कि चिराग पासवान के सवाल पर उन्होंने कहा कि चिराग पासवान जब क्राइसिस में थे तो हमें अपने पिता तुल्य कहते थे, लेकिन जब नीतीश कुमार का प्रेम उनकी ओर बढ़ा तो नीतीश कुमार का एक शर्त था कि ARUN KUMAR का सिर काट के दे दो तो तुम्हारे साथ हूं, लेकिन हमें शिव का वरदान प्राप्त है तो फिर सिर जुट गया और हम फिर से लड़ाई के मैदान में हैं। यानी जिस तरह से, अ, जो जहानाबाद की सीट है जिस पर लड़ाई थी, अगर कहीं ना कहीं कहा जाए एनडीए के अंदर चिराग पासवान उस सीट को चाहते थे ARUN KUMAR के लिए, लेकिन नहीं मिला और नीतीश कुमार के खाते में फिर से वो सीट चली गई। वैसी स्थिति में, अ, जो उनका टिकट भी कट गया, क्योंकि अगर माना जा रहा था कि चिराग को टिकट मिलता तो ARUN KUMAR वहां से उम्मीदवार होते, लेकिन चिराग के खाते में ये सीट नहीं गई और ARUN KUMAR का पत्ता कट गया। वैसे में ARUN KUMAR अब हाथी की सवारी कर रहे हैं, यानी बसपा का दामन थाम चुके हैं, बहन मायावती का उन्हें आशीर्वाद मिल गया है और जहानाबाद से हुंकार भर रहे हैं। तो देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा, क्योंकि जहानाबाद में मामला अब त्रिकोणीय हो चुका है। एनडीए बनाम इंडिया, एनडीए की तरफ से चंद्रेश्वर चंद्रवंशी हैं, तो इंडिया गठबंधन की तरफ से सुरेंद्र यादव हैं, जिनका दावा इस बार काफ़ी मजबूत है और अब इस मुकाबले को त्रिकोणीय बना रहे हैं डॉक्टर ARUN KUMAR। यानी इन तीन जो तीन जो त्रिकोणीय लड़ाई है उसमें बाजी किसके हाथ आएगी वो तो चार तारीख को ही पता चलेगा, लेकिन ARUN KUMAR अब मैदान में कूद गए हैं और हुंकार भर रहे हैं। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।